दोस्तों, आज हम लोग छह ऐसी बातों के बारे में बात करने वाले हैं जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए अगर हम अपने आप को फिट रखना चाहते हैं और फिट बनाए रखना चाहते हैं। सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि हमें लॉन्ग टर्म के हिसाब से सोचना है, शॉर्ट टर्म के हिसाब से नहीं। ऐसा नहीं कि हाँ मुझे बस 20 किलो वज़न कम करना है या इतना किलो वज़न कम करना है और उसके बाद में बस मेरी फिटनेस लाइफ ओवर, ऐसा नहीं है। क्योंकि अगर आपने वो वज़न कम कर भी लिया और अगर आपने एक्सरसाइज, अपनी डाइट, लाइफस्टाइल वापस पहले जैसी कर ली तो आपको 20 किलो वज़न जो गया है बहुत तेज़ी से वापस भी आ जाएगा। मेन जो फिटनेस या फिर एक्सरसाइज वगैरह में जो चीज़ ध्यान में रखनी है वो ये कि हमें अपनी लाइफस्टाइल चेंज करनी है, अपनी हैबिट्स चेंज करनी है। सिर्फ वज़न कम करना टारगेट नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर वो हो भी गया और लाइफस्टाइल चेंज नहीं हुई तो उससे वो वापस वज़न भी तो आ जाएगा। अगर आपने कॉज को ठीक नहीं किया, जिस कारण से वज़न बढ़ा था आपका पहले, आपने उसको ठीक नहीं किया और सिर्फ वज़न कम कर लिया, लेकिन कॉज तो वही है ना, कारण तो वही है, वापस आ जाएगा ना वज़न। सो, पहला क्या है, लॉन्ग टर्म के हिसाब से सोचना है कि मुझे अपनी पूरी लाइफ फिट रहना है, एक्टिव रहना है, फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, स्ट्रेंथ होनी चाहिए, स्टेमिना होना चाहिए। हाँ, और ये कैसे होगा जब मैं रेगुलरली वर्कआउट करूँगा और अपनी डाइट को ठीक रखूँगा जिससे मेरी बॉडी में एनर्जी बनी रहे, राइट। तो ये लॉन्ग टर्म सोचने से होगा। वज़न कम करना एक शॉर्ट टर्म हो सकता है कि हाँ भाई मैं एक बार फिट हो जाऊँ और मैं एक्सरसाइज करता रहूँगा। तो पहला चीज़ जो मैं दिमाग में गांठ बांध लेनी है वो क्या है, लॉन्ग टर्म सोचना है कि मुझे रेगुलरली एक्सरसाइज करनी है तब तक जब तक कि ये शरीर मेरे पास में है, तब तक के लिए लॉन्ग टर्म के हिसाब से हमें सोचना है। दूसरा है जो हमें बात ध्यान में रखनी चाहिए, that is हमें डिपेंड होना है शेड्यूल के ऊपर कि हाँ इस समय मेरा जो टाइम है वो वर्कआउट करने का है तो मुझे वर्कआउट करना है, ना कि अरे यार आज तो मन नहीं है, मोटिवेशन आएगा तब एक्सरसाइज करूँगा, अच्छा शाम को मन होगा तब करूँगा, चाय पीने के बाद मन होगा तब करूँगा। नहीं, जो प्रोफेशनल लोग होते हैं वो क्या करते हैं, टाइम के पक्के होते हैं कि हाँ इस समय ये काम करना है तो करना है, इररिस्पेक्टिव ऑफ मूड। अगर मूड है भी तो भी करना है, नहीं है तो भी करना है। और अमेच्योर जो होते हैं, जो नौसिखिया लोग होते हैं, जो नया नया कोई काम शुरू करते हैं, वो क्या रहते हैं, मोटिवेशन डिपेंडेंट रहते हैं। और मोटिवेशन के साथ बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि काफ़ी बार हमारा जो गोल है वो मोटिवेशन बन जाता है। हम सोचते हैं कि मोटिवेशन है इसका मतलब है कि मेरा एक्सरसाइज अच्छी चल रही है, अगर मोटिवेशन नहीं आ रहा मतलब एक्सरसाइज अच्छी नहीं चल रही। लेकिन जो मैच्योर लोग होते हैं उनका मोटिवेशन से कोई लेना देना ही नहीं है। मोटिवेशन है तो ठीक है, नहीं है तो भी ठीक है, उनको मतलब फ़र्क ही नहीं पड़ता। जैसे हम सड़क पे जा रहे होते हैं, साइड में कक्कड़ जो स्टोन पड़े होते हैं छोटे छोटे, we don't care about them, right. उसी प्रकार से आपको मोटिवेशन की बिल्कुल ही कदर नहीं करनी है, वो है तो भी बढ़िया, नहीं है तो भी करना है ना। अब ये कैसे होगा कि हम मोटिवेशन का you know परवाह ही ना रहे, वो तब होगा जब आप अपने आप की ऐसी habit बिल्ड करोगे।
शुरुआत करो इतनी एक छोटी एक्सरसाइज से कि आपको मोटिवेशन चाहिए ही नहीं। फॉर एग्जांपल दो मिनट एक्सरसाइज करना है, फिर धीरे धीरे उसको बढ़ाओ और बिना मोटिवेशन के करो। मोटिवेशन नहीं है तब भी करो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन डे वन पे अगर आपने बहुत ज़्यादा बड़ी एक्सरसाइज कर ली, है ना, या बहुत ज़्यादा देर के लिए कर लिया, उसमें मोटिवेशन चाहिए होगा, है ना। लेकिन अगर आप अपनी habit बना लेते हो तो फिर बिना मोटिवेशन के भी आप कर पाओगे। तीसरा चीज़ है focus on the best exercise, यानी कि कोई एक एक्सरसाइज लीजिए उसको रेगुलरली करिए। ये नहीं कि यार पाँच दस दिन ये एक्सरसाइज कर ली, वो लड़का जो एक्सरसाइज कर रहा है वो मुझे बढ़िया लग रही है अब मैं वो करूँगा, फिर वो बोरियत हो गई, फिर वो पकड़ूंगा वो पकड़ूंगा, ऐसा नहीं। आपको जो एक्सरसाइज पता है कि इससे मुझे रिजल्ट आ रहा है तो उसको रेगुलरली करिए। जैसे कि स्क्वाट है, पुलअप्स है, पुशअप्स है, ऐसी कुछ बेस्ट एक्सरसाइजेज होती है, उसको आप पकड़िए और उसको करिए। नेक्स्ट है start light and then increase the intensity, यानी कि पहले हमें वॉल्यूम पर फोकस करना है कि कम से कम मुझे इतनी देर तो एक्सरसाइज करनी है और हल्की फुल्की एक्सरसाइज करनी है शुरुआत में, ताकि हमारी क्या habit बन जाए, आदत बन जाए कि हाँ मैं रेगुलरली एक्सरसाइज करता हूँ। और फिर धीरे धीरे दो तीन महीने बाद जब आपकी habit बन गई है कि हाँ आप आधा घंटा आराम से एक्सरसाइज कर लेते हो बिना मोटिवेशन के भी, तब इंटेंसिटी पे फोकस करो, क्योंकि तब आप उस इंटेंसिटी को झेल पाओगे। वरना पहले दूसरे दिन ही आपने इंटेंसिटी से एक्सरसाइज कर ली और फिर मसल में सोरनेस होगी, दर्द होगा, चला नहीं जाएगा, स्क्वाट आपने बहुत ज़्यादा कर लिए, तो होगा क्या कि वो जो सोरनेस है उसको आप झेल नहीं पाओगे, क्योंकि आपकी पहले से फाउंडेशन नहीं है। फाउंडेशन क्या है कि पहले कुछ वॉल्यूम, वॉल्यूम मतलब आधा घंटा पैंतालीस मिनट डेली एक्सरसाइज करने का एक बार आपका आदत हो जाना चाहिए, और हल्की फुल्की करिए शुरुआत में, जिससे क्या है आपकी habit बन जाए, फिर इंटेंसिटी बढ़ाइए। नेक्स्ट चीज़ है हमारे पास में पांचवा point, don't train for failure. Failure के लिए ट्रेन करने का मतलब है कि काफ़ी बार हम हमारी जो कैपेसिटी है उसके बियॉन्ड जा कर के एक्सरसाइज करने की कोशिश करते हैं, जो कि सही नहीं है। होगा क्या कि मान लो आप एक्सरसाइज कर रहे हो कर रहे हो और एक ऐसे पॉइंट पे पहुंच गए जहाँ आप कर ही नहीं पा रहे हो और आपको लग रहा है अरे वाह आज तो मैंने रिकॉर्ड तोड़ दिया, बहुत अच्छे से एक्सरसाइज की। अरे नहीं, आज आपने पूरा जो है अपना जो एक्सरसाइज करने की जो you know excitement है वो सारा आपने उसमें लगा दिया और डेली आप उस लेवल का ही कर रहे हो, तो होगा क्या फिर आपका मन ही नहीं बचेगा। उदाहरण के लिए जो टीवी सीरियल्स हैं वो क्या करते हैं, लास्ट में कुछ ना कुछ ऐसा पॉइंट छोड़ देते हैं, क्यूरियोसिटी रहती है कि हाँ अब क्या होगा, अब क्या होगा, अब क्या होगा, है ना, लास्ट एपिसोड में ऐसा वो करते हैं, हर एपिसोड में आपको मिलेगा, जिससे कि हम वापस उस टीवी सीरियल को नेक्स्ट डे देखें। हमारे अंदर भी ऐसा होना चाहिए कि नहीं यार आज मैंने पाँच कम करे, कल मुझे और करना है, फिर भी पाँच करना नहीं है अगले दिन, है ना। मतलब हमेशा ऐसा रहना चाहिए कि नहीं यार मैंने आज पूरा नहीं किया, पूरा नहीं किया, पूरा नहीं किया, जिससे वो चीज़ आपको वापस एक्सरसाइज तक लेकर के आएगी, है ना। तो आपको ट्रेन टू फेलियर नहीं करना था, ऐसा नहीं कि आप एक्सरसाइज कर नहीं पा रहे हो, इतना ज़्यादा इंटेंस कर रहे हो, राइट। वॉल्यूम पे फोकस करना है।
And last point is make slow progress, यानी कि हमें बहुत ज़्यादा ऐसी प्रोग्रेस नहीं बनानी है कि हम उसको सस्टेन नहीं कर पा रहे। मान लो आपने बहुत ज़्यादा अच्छे से एक्सरसाइज कर ली, दो दो डेढ़ डेढ़ घंटा डेली एक्सरसाइज कर रहे हो, लेकिन आप उसको सस्टेन नहीं कर पाओगे, राइट। तो हमें ऐसी सक्सेस चाहिए, ऐसी प्रोग्रेस चाहिए that is sustainable, वो सस्टेन कर सके। और रेगुलरली हमें ईच वीक, हर वीक थोड़ी प्रोग्रेस होनी चाहिए, वरना होता क्या, हाँ एक रूटीन बन गया, जिम जा रहे हैं, वर्कआउट कर रहे हैं, पार्क में जा रहे हैं, लेकिन प्रोग्रेस दिख नहीं रही। तो हर वीक थोड़ी प्रोग्रेस होनी चाहिए। मान लो अभी आप इतना वज़न उठाते हो तो नेक्स्ट वीक थोड़ा ज़्यादा उठाओ, अभी आप इतने स्क्वाट करते हो तो नेक्स्ट वीक थोड़े ज़्यादा करो। तो मेक प्रोग्रेस एवरी वीक, और ये हमारा सिक्स्थ और लास्ट पॉइंट है। Thank you.